दोस्तों ये बात को हम सभी चाहते हैं कि प्रोजेक्ट चीता के तहत आठ चीता को सेप्टेंबर 2020 में इंडिया लाया गया था नामेविया से और इन्ही आठ चीताओं में शाचा नाम की एक चीता में शामिल थी जिसकी पिछले सौमवार यानि 27 मार्च को मौत हो गई दरस ने इसकी मौत किपनी इंफेक्शन के वज़े से हुई थी जिसे जाच के दोराण चिपाया गया था जब वे नामेविया से इंडिया लाये जा रहे थे इंडिया आनने के बाद उसकी कंडिशन स्टार्टिक में तो ठीक रही लेकिन बायस चावरी के बाद उसकी कंडिशन बिखरने लगी और एज इस रिजट उसे बड़े बाड़े से छोड़ने बाड़े में शिर्च कर दिया गया लेकिन फिर भी उसकी मौत हो गई डॉक्टर्स ने काफी कोशिश की उसे बचाने के लेकिन उसकी कंडिशन दिन बदिन निगरते गई और एट दे एट उसकी मौत हो गई पर दोस्तों बले शाशा आज इस दुनिया में नहीं है लेकिन हमें निराश नहीं होना है और पॉजिटिवली ये सौचना है कि प्रोजेक्ट चीता जरूर काम्याब होगा अट प्रेजेंट गौनो नेशनल पार्क में 19 चीता मौजुद है जो अच्छा करणा है